नमस्कार दोस्तों, AdviseTvtube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तुलसी के पौधे के ऊपर। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप तुलसी के पौधे की देखभाल कैसे करें, अपने तुलसी के पौधे को घना कैसे बनाएं, इसी के ऊपर आज मैं पूरी वीडियो में आपको जानकारी प्रदान करूंगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, तुलसी एक औषधीय पौधा है। हिंदू धर्म के अनुसार इसकी बहुत सारी मान्यताएं हैं, इसकी पूजा की जाती है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी तुलसी के पौधे का बहुत महत्व है। दोस्तों, तुलसी के पौधे का हिस्सा चाहे वो पत्ती हो चाहे वो उसके बीज हो, सब कुछ कुछ ना कुछ उपयोग में आता रहता है। तो आज हम बात करेंगे कि हम इसका घना कैसे बनाएं, इसकी देखभाल कैसे करें। अगर बात की जाए तुलसी के पौधे की एज की यानी लाइफ की, तो लगभग दो से तीन वर्ष तक ये हमारे घर में बना रहता है। उसके बाद ये अपने आप स्वतः ही सूख जाता है। तो दोस्तों, अगर आप तुलसी का पौधा लगाना चाहते हैं तो इसको आप इसके सीड यानी बीज के माध्यम से बड़ी आसानी से लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके यहाँ पहले से ही इसका प्लांट होगा तो इसके नीचे अपने जो बीज होते हैं वो अपने आप ही जम जाते हैं। यानी बरसात में आप देखेंगे कि बहुत सारे इसमें जो बीज होते हैं वो ग्रो अपने आप ही हो जाते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर बात की जाए तुलसी के पौधे को उत्तर पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा में इसको लगाना शुभ माना गया है। अगर बात की जाए देखभाल की तो दोस्तों, तुलसी के पौधे को अधिक पानी डालना नहीं, ठीक नहीं होता है। इसमें आप ओवर वाटरिंग कभी ना करें। अगर आप ओवर वाटरिंग करेंगे तो इसमें बहुत जल्दी रोग लग जाता है और पौधा पूरा सूख जाता है। आपकी मिट्टी में नमी होनी चाहिए, बस इतना ही पानी आपको अपने पौधे को देना है। अगर तुलसी के पौधे को आप ज़्यादा पानी देते हैं तो पौधा सूख जाता है और कम पानी की स्थिति में भी ऐसा ही हो जाता है। अगर आप पानी नहीं देंगे गर्मी के दिनों में तो भी सूखने के चांस रहते हैं। अगर आपने पॉट में लगा रखा है तो आपको गर्मी के दिन में हर दिन या दूसरे दिन थोड़ी-थोड़ी मात्रा में पानी देना चाहिए। अगर आपने ज़मीन पे लगा रखा है तो आप दूसरे तीसरे दिन इसमें पानी दे सकते हैं। तुलसी के पौधे को घना बनाने के लिए जब आपका पौधा एक फुट के आसपास का हो जाए तब आप इसकी जो मेन ब्रांच होती है उसको कट कर दें। मेन ब्रांच को कट करने के बाद इसमें बहुत सारी नई ब्रांचेस निकलती हैं और आपका पौधा पूरी तरह से घना हो जाता है और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा। तो एक फुट के आसपास जब आपका पौधा एक हाथ का हो जाए तो आप इसको कट कर दें मेन ब्रांच को। तुलसी के पौधे को धूप भी आवश्यक होती है। कम से कम आप इसमें चार पाँच घंटे की धूप ज़रूर दें। गर्मी के दिनों में आप चार पाँच घंटे और सर्दी के दिनों में आप पूरा दिन इसको धूप में रख सकते हैं। तेज़ गर्म और तेज़ सर्दी, इन दोनों सीज़न में आपको इसको सेव करके रखना है, बचा के रखना है। किसी छायादार स्थान पर रखें जब तेज़ धूप हो, और अधिक जब पाला गिरे तो भी आप इसको किसी कपड़े से या प्लास्टिक से आप इसको ढक के रखें तो बेहतर रहेगा। तुलसी के पौधे में जब फूल आने लगे तो आप इसको निकालते रहें। अगर फूल आप निकालते रहेंगे तो आपका पौधा अच्छे से ग्रो करेगा। अगर आप फूल नहीं निकालेंगे तो हो सकता है कि फूल आने के बाद जब उसमें सीड हो जाए उसके बाद आपका पौधा सूख जाए। ऐसा कई बार देखा गया है कि सीड आने के बाद पौधा सूख जाता है। तो आप इसके अगर फूल तोड़ते रहेंगे, इसमें सीड नहीं बनने देंगे तो आपका पौधा ज़्यादा दिन तक टिक सकता है आपके गार्डन में।
अगर बात की जाए फर्टिलाइज़र की तो तुलसी के पौधे को नाइट्रोजन की थोड़ी ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसके लिए आप गौमूत्र का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि तुलसी एक धार्मिक प्लांट है। इस पर हम किसी भी प्रकार का केमिकल फर्टिलाइज़र यूज नहीं करना चाहते हैं, तो आप इसमें गौमूत्र डाल सकते हैं। बस आपको एक हिस्सा गौमूत्र का लेना है, उसका दस हिस्सा आपको पानी डालना है। अगर आपने सौ ग्राम के आसपास गौमूत्र लिया है तो उसमें आप एक लीटर के आसपास पानी मिलाकर अपने तुलसी के पौधे में उपयोग कर सकते हैं। अगर आप कोई कंपोस्ट खाद देना चाहते हैं तो आप महीने में एक बार इसमें कोई भी गोबर खाद या कंपोस्ट खाद दे सकते हैं। तुलसी के पौधे में आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है आपका प्लांट सूख जाए। गर्मी के दिनों में आप खाद का प्रयोग ना करें, अधिक खाद का प्रयोग अगर करेंगे तो भी आपका पौधा सूख सकता है। वैसे तुलसी के पौधे में ज़्यादा फर्टिलाइज़र की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आपने ज़मीन पे लगा दिया है उसको तो ज़्यादा आपको खाद पानी डालने की उसमें आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपने पॉट में लगा रखे रखा है तो आप इसमें महीने में एक बार कोई भी कंपोस्ट खाद डाल सकते हैं। गौमूत्र का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। तुलसी के पौधे में समय समय पे आपको इसमें पीली पत्तियाँ, पीले ब्रांच, पीले पत्ते आपको निकालते रहना है। और अगर आपके तुलसी के पौधे में कोई रोग दिखे, वैसे तो बहुत कम ही होता है कि तुलसी के पौधे में कोई रोग लग जाए, अगर फिर भी आपको कोई आसार दिख रहे हैं रोग लगने के, तब आप इसमें नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं। नीम ऑयल का छिड़काव आपको करते रहना है। अगर आप देखें कि कोई रोग उसमें लगा है तो पंद्रह बीस दिन के अंतराल पे इसमें छिड़काव आप कर सकते हैं। वैसे ज़्यादातर इस देखा गया है कि तुलसी के पौधे में रोग ना ही लगता है, ना के बराबर ही लगता है। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जिसके माध्यम से आप तुलसी के पौधे को घना बना सकते हैं, अधिक समय तक अपने गार्डन में रख सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को Subscribe जरूर करें। तुलसी के ऊपर मैंने एक दो वीडियो बना के रखी हुई है। अगर आप देखना चाहते हैं कि इसके सीड कैसे ग्रो करते हैं तो आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं कि इसके सीड कैसे ग्रो करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।